surat એસઓજીને બાતમી મળી હતી કે સુરતના લસકાણા ગામ નજીકના અફીણના જથ્થા સાથે એક ઈસમ પસાર થવાનો છે. તેથી પોલીસે વોચ ગોઠવીને લસકાણા ગામના ગેટ નજીક વોચ ગોઠવી હતી અને જ્યારે પૂનામાં રામ નામનો ઈસમ બાઇક પરથી પસાર થતો હતો ત્યારે તેની બાઇક ઊભી રાખવીની બાઇક પર રહેલા ઠેલામાં પોલીસે તપાસ કરતા તેમાં અફીણ હોવાનું સામે આવ્યું હતું. તેથી પોલીસે ચાર કિલો સાતસો છોતેર ગ્રામ અફીણનો મુદ્દામાલ જપ્ત કર્યો હતો. આ અફીણની કિંમત ચૌદ લાખ બત્રીસ હજાર આઠસો રૂપિયા થવા પામે છે. પોલીસને પૂછપરછમાં સામે આવ્યું હતું કે આરોપી પૂનામાં રામ રાજસ્થાનમાંથી અફીણનો જથ્થો લાવતો હતો અને ત્યારબાદ સુરતના અલગ અલગ વિસ્તારમાં અફીણનું વેચાણ કરતો હતો.
surat शहर पुलिस द्वारा जो no drug in Surat city का अभियान चल रहा है, उसके तहत एक और सफलता कल surat शहर एसओजी टीम को मिली है, जिसमें राजस्थान से चार किलो सात सौ छिहत्तर ग्राम अफीम लेके आने वाले एक व्यक्ति पूर्णिमा राम को एसओजी ने अरेस्ट किया है। इसको लसकाना गांव के गेट के सामने से पुलिस ने अरेस्ट किया। जो अफीम इसके पास से मिली उसकी टेस्टिंग करा ली गई है। उसकी कीमत करीब चौदह लाख बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपया होती है। यह व्यक्ति सांचौर और राजस्थान के अलग अलग विस्तारों से अफीम प्रोक्योर करके surat में लेके आता था और यहाँ आगे उसका विक्रय करता था। आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश का मंदसौर डिस्ट्रिक्ट ऐसा है जहाँ अफीम उगाई जाती है और वहाँ से वो राजस्थान में जाती है और राजस्थान से कुछ लोग surat और gujarat के अलग अलग ज़िलों में, शहरों में ला के उसका विक्रय करने का प्रयास करते हैं। ये जो क्वांटिटी है चार किलो सात सौ छिहत्तर ग्राम, बड़ी क्वांटिटी है और ये भी एक बड़ी सफलता है। मैं बहुत संक्षेप में आपको बताऊं कि अभी तक कुल तीन दशमलव दो टन के करीब गांजा पुलिस ने इस अभियान के तहत पकड़ा है। कुल एमडी दो किलो चार सौ चालीस ग्राम, चरस आठ किलो सात सौ अठहत्तर ग्राम, अफीम करीब साढ़े पंद्रह किलो और कोकेन ये जो अभी मिला है वो करीब चालीस ग्राम का एक कंसाइनमेंट मिला। कुल साढ़े छः करोड़ से ज़्यादा, छः करोड़ चौंसठ लाख रुपए की ड्रग इस अभियान के तहत अभी तक पुलिस पकड़ने में सफल रही है। मुझे पूरा विश्वास है कि जिस उत्साह के साथ सभी पुलिस के अधिकारी और कर्मचारी ये काम कर रहे हैं, मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि surat को नशा से मुक्त करने के अभियान में हम लोग सफल होंगे। Thank you.